Hello guys, welcome back to my channel. I am Shaifalijain. Let's brush up your English with me. Friends, आज इस वीडियो में हम दो ऐसे एडवांस स्ट्रक्चर या Phrase की बात करेंगे जो हम लोग हमारी डे टू डे लाइफ में मोस्टली यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल if I से बस मेरा गाना गाने का मन है या था, बस मेरा खेलने का मन है, बस उसका स्कूल जाने का मन नहीं है, या इस तरह के Sentences भी हम बोलते हैं लाइक वह लड़की मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तुम बिल्कुल भी बाहर मत निकलना, मुझे बिल्कुल भी खाना बनाना नहीं आता। तो फ्रेंड्स, इस तरह के Sentences को हम अपनी डेली लाइफ में एक प्रॉपर वे में कैसे यूज़ करेंगे, यह आज हम इस वीडियो में विद एग्जाम्पल हम देखेंगे। तो आइए हमारा फर्स्ट Phrase देखते हैं। हमारा फर्स्ट Phrase है बस डैश का मन है या था, लाइक बस मेरा खाने का मन है या था। तो इसका English होगा जस्ट वांट, if अगर ये पास्ट टेंस में होगा तो वांटेड। ओके, तो हम आइए इसका रूल देखते हैं, इसे किस तरह से हमें यूज़ करना है। First of all we use subject plus just want या पास्ट में है तो ईडी यूज़ करके वांटेड प्लस हमारा बाकी का सेंटेंस। तो आइए एग्जाम्पल्स के थ्रू हम इस Phrase का प्रॉपर यूज़ करना देखेंगे, जिसके बेसिस पे आप एग्जाम्पल्स को अच्छे से बना सकें और न्यू Sentences भी फॉर्म कर सकें। सो our first example is बस मेरा घूमने का मन था। I just wanted to roam. I just wanted to roam. बस मेरा घूमने का मन था। और नेक्स्ट एग्जाम्पल is बस उसका खेलने का मन है। He just wants to play. He just wants to play. बस उसका खेलने का मन है। नेक्स्ट वन इज बस मेरा सोने का मन है। I just want to sleep. I just want to sleep. बस मेरा सोने का मन है। नेक्स्ट is बस मेरा हंसने का मन नहीं है। I just don't want to laugh. I just don't want to laugh. बस मेरा हंसने का मन नहीं। और नेक्स्ट एग्जाम्पल is बस मेरा खाने का मन नहीं है। I just don't want to eat. I just don't want to eat. बस मेरा खाने का मन नहीं है। नेक्स्ट is बस उसका स्कूल जाने का मन नहीं है। बस उसका स्कूल जाने का मन नहीं है। He just doesn't want to go to school. He just doesn't want to go to school. Next is बस उसका गाने का मन है। He just wants to sing. He just wants to sing. बस उसका गाने का मन है। So friends, I just hope आपको इस Phrase का यूज़ करना अच्छे से क्लियर हो गया है। एंड प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, इसे स्किप ना करें। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो उसे प्लीज़ लाइक और कमेंट करके बताइए आपको कौन सा पार्ट सबसे अच्छा लगा। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड साथ में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। So let's continue with our video and आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट Phrase।
So our second phrase is बिल्कुल भी। इसका इंग्लिश मीनिंग होगा not at all, not at all. तो आइए इसका हम रूल देखते हैं, how to use it. First of all we use our subject, then don't या डजेंट प्लस सेंटेंस, हमारा जो सेंटेंस है, plus at all, at all. So let's see some examples जिससे आपको इसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छे से क्लियर हो जाए। So first example of this phrase is मुझे तुमसे बात करने का बिल्कुल भी मन नहीं है। I don't feel like talking to you at all. I don't feel like talking to you at all. Next example is वह लड़की मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। I don't like that girl at all. I don't like that girl at all. वह लड़की मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। नेक्स्ट एग्जाम्पल इज तुम बाहर बिल्कुल भी मत निकलना। You don't get out at all. You don't get out at all. तुम बाहर बिल्कुल भी मत निकलना। और next example of this phrase is मुझे बिल्कुल भी खाना बनाना नहीं आता। I don't know how to cook at all. I don't know how to cook at all. मुझे बिल्कुल भी खाना बनाना नहीं आता। नेक्स्ट एग्जाम्पल इज मुझे बाहर जाने का बिल्कुल भी मन नहीं है। I don't feel like going out at all. I don't feel like going out at all. Next example is मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं है। I am not hungry at all. I am not hungry at all. मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं है। Let's take last example of the phrase वह मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। I doesn't like him at all. I doesn't like him at all. वह मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताइए। एंड मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.